सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आप सबके लिए व्यंजन म लेकर आई हूँ। यह प वर्ग का पांचवा व्यंजन है। तो चलो जल्दी से आ जाओ और हम सब मिलकर सुनते हैं म व्यंजन की कहानी। एक बार मनोज के मम्मी पापा ने मनोज से कहा कि हम इस रविवार की छुट्टी मामा मामी के साथ झील पर जाकर मनाएंगे। मनोज यह सुनकर बहुत खुश हुआ और उसने अपनी मम्मी और पापा से कहा कि वह झील पर मछलियां भी पकड़ेगा और उसने जल्दी से रविवार के आने का इंतजार किया। और जैसे ही रविवार का दिन आया, मनोज बहुत खुश था और वह झील पर जाने के लिए तैयार था और उसने झील पर जाने के लिए अपना मछली पकड़ने वाला कांटा भी अपने साथ रख लिया और माँ को बोला कि माँ, मेरे लिए तुम मूली के परांठे और मक्खन भी रख लेना, मैं वहां पर जाकर सब मिल बैठकर खाएंगे। मनोज, उसके मम्मी पापा और मामा मामी सब मिलकर झील के पास गए और वह वहां पर सब बैठ गए और मनोज मछली पकड़ने के लिए चला गया। उधर मनोज मछली पकड़ रहा था और दूसरी तरफ मम्मी पापा, मामा मामी सब बैठकर मजे से बातें कर रहे थे। और थोड़ी देर में मनोज के कांटे में एक मछली फंस गई। मनोज ने उसे जल्दी से बाहर निकाला, जिससे वह बहुत खुश हो गया मछली पकड़कर। और उसने वहां पर जाकर अपने मम्मी पापा और मामा मामी को दिखाई। जैसे ही शाम होने लगी, उन सबको मच्छरों ने तंग करना शुरू कर दिया। उन सब ने बोला कि चलो, आज का दिन हमने बहुत अच्छे से मनाया, अब हम सब मामा मामी के मकान पर जाएंगे और वहां पर थोड़ी देर आराम करके फिर वापस अपने घर को जाएंगे। फिर वह सब मिलकर मामा मामी के मकान पर गए और सबने खूब मजा करा। तो आओ बच्चों, अब हम कुछ और भी व्यंजन म के शब्द देखते हैं जो कहानी में नहीं थे। म से मछली, म से मगरमच्छ, म से माँ, म से मटका, म से मटर, म से मकान, म से माला।
म से मोर, म से मक्खन, म से मेज। तो आप सभी व्यंजन म का अभ्यास करें और इन शब्दों को अपनी भाषा में प्रयोग करें। धन्यवाद।